Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो देखिए, हमारा चैप्टर चल रहा था राजस्थानी चित्रकला शैली, तो जिसमें हमने प्रमुख स्कूल के बारे में बात की थी, मेवाड़ स्कूल या मेवाड़ शैली के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है मारवाड़ शैली, जिसे कि जोधपुर शैली भी कहा जाता है। तो मारवाड़ शैली जो है इसके अंतर्गत जो है जैसलमेर उपशैली, किशनगढ़ उपशैली, जोधपुर उपशैली, बीकानेर उपशैली या अजमेर शैली जो है वो हम पढ़ते हैं। तो यहाँ याद रखिए कि मारवाड़ शैली कहें चाहे जोधपुर शैली कहें, एक ही बात होगी। तो यहाँ पर प्रारंभ जो है कहाँ से होता है? मालदेव के समय से प्रारंभ माना जाता है। मारवाड़ में कला और संस्कृति को नवीन प्रवेश देने का श्रेय किसको जाता है? मालदेव को जाता है। यहीं से प्रारंभ होती है यहाँ चित्रकला। जसवंत सिंह के समय चित्रकला में हमें मुगल प्रभाव दिखाई देता है। तो मालदेव के समय जो है चित्र जो है वह लघु चित्र जो है वह बनते थे, यानी छोटे चित्र बनते थे। लेकिन यहाँ पर जसवंत सिंह के समय में चित्रकला में मुगल प्रभाव दिखाई दिया। यहाँ पर एक मोड़ आया महाराजा जसवंत सिंह के समय में। तो यहाँ पर कृष्ण चरित्र की जो विविधता और मुगल शैली दोनों का प्रभाव जो है इनके समय में हमें चित्रों में दिखाई दिया। ठीक है, मुगल कला जो है वो कहाँ पर आकर प्रभावित होती है? तो यहाँ जसवंत सिंह के समय में होती है, जोधपुर शैली के अंतर्गत। ठीक है, उसके बाद इनके जो बेटे हैं महाराजा अजीत सिंह, तो उनके शासन काल में मारवाड़ शैली को सबसे सुंदर जो है चित्र यहाँ बनने लगे थे। जसवंत सिंह के बाद जो महाराजा अजीत सिंह आए उनके समय में, तो चित्र जो है वो इस तरीके के बनते थे कि सुंदर तो होते ही थे, बड़े होते थे और इस तरीके के दिखाई देते थे जैसे कि उनमें प्राण बस रहे हों। तो इस टाइप के चित्र हमें देखने को मिले हैं। उसके बाद यहीं पर मारवाड़ शैली में ही जब जोधपुर शैली के अंतर्गत महाराजा अभय सिंह आते हैं तो उनके राज्यकाल में एक चित्रकार का नाम आएगा डालचंद। तो इसकी जो विशेष ख्याति जो है वो दूर दूर तक जो है वह फैली हुई थी। इसने क्या किया था कि जो महाराजा अभय सिंह हैं उनको नृत्य करते हुए दिखाया गया था। तो इनके जो चित्र हैं महाराजा अभय सिंह को नृत्य करते हुए जो कि डालचंद ने बनाए थे, तो मेहरानगढ़ संग्रहालय जो जोधपुर में है और कुंवर संग्राम सिंह संग्रहालय जो कि जयपुर में है, तो वहां पर भी सुरक्षित रखे हुए हैं। नेक्स्ट देखिए, मानसिंह के समय नाथ संप्रदाय के चित्र बने। तो यहाँ मानसिंह के समय में भी मारवाड़ की चित्रकला जो है वो चरमोत्कर्ष पर पहुंच चुकी थी। तो देखिए, नाथ संप्रदाय के जो अनुयायी महाराज थे उन्होंने नाथों से संबंधित बहुत सारे चित्र जो हैं वो बनवाए थे। ठीक है, और यहाँ पर सर्वाधिक जो है वो पीले रंग का प्रयोग किया गया। तो देखिए, इस चीज को बहुत अच्छे से समझिए कि मारवाड़ शैली या जोधपुर शैली, तो।
इसमें जो चित्र बनाए जाते थे तो ये प्रेम पर आधारित होते थे, ठीक है। एक तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। और सबसे पहले प्रारंभ होता है मालदेव के समय से। उसके बाद देखिए जसवंत सिंह के समय जो है चित्र जो है वो बड़े और सुंदर जो है वो बनने लगे और यहाँ पर मुगल शैली और कृष्ण चरित्र की विभिन्न विविधताएं जो है वो देखने को मिली। फिर इनका जो बेटा आता है महाराजा अजीत सिंह, तो इनके शासन काल में जो है चित्र ऐसे बनने लगे कि वो सुंदर तो होते ही थे और ऐसे दिखाई देते थे जैसे कि इनमें प्राण जो है वो बस रहे हैं या हूबहू ये जो है निकलकर बाहर ही आ जाएंगे। उसके बाद महाराजा अभय सिंह के राज्यकाल में जो उनका चित्रकार था डालचंद, तो वो क्या करता है, महाराजा अभय सिंह जो है उनको डांस करते हुए ही चित्र बनाता है, जो कि जोधपुर और जयपुर में जो संग्रहालय है वहां पर रखे हुए हैं। फिर राजा मान सिंह आते हैं तो इनके समय में भी चित्र जो है किस टाइप के बनने लगे थे, नाथ संप्रदाय जो है इनसे संबंधित असंख्य चित्र बनवाए जाने लगे। तो यहाँ पीले रंग का जो है वो प्रयोग किया गया। ढोला मारू, मूमल दे, निहाल दे, रूपमती बाज बहादुर, पंचतंत्र, दुर्गा सप्तशती इत्यादि के चित्र बनने लगे। तो देखिए मैंने आपको बताया कि जो मारवाड़ शैली है तो ये इसका जो विषय था, थीम जो थी, हमेशा प्रेम पर आधारित होती थी। तो यहाँ पर ढोला मारू और ये मूमल दे, निहाल दे, रूपमती, बाज बहादुर, तो इनकी जो प्रेम कथा है तो इससे संबंधित जो है यहाँ पर चित्र बनते थे, ठीक है। नारायण दास, विशन दास, अमरदास, शिवदास, वीर जी, जीतमल और छज्जू भाटी, ठीक है। तो ये दास दास लगा हुआ है, तो यहाँ पर थोड़ा सा याद रख सकते हैं। इसके प्रमुख चित्रकार रहे हैं मारवाड़ शैली के या कहा जाए जोधपुर शैली के, ठीक है। नेक्स्ट देखिए सन 1623 के लगभग जो है जो कलाकार था वीर जी, ये गज सिंह के समय था चित्रकार, तो इसने रागमाला का चित्रण किया, ठीक है। ये चीज याद रखेंगे। रागमाला चित्रावली जो है वो चित्रित किसने की, वीर जी ने चित्रित की। किसके समय, गज सिंह के समय चित्रित की। तो इस शैली की विशेषता रही है आम का वृक्ष, ऊंट, घोड़ा, कुत्ता, इनकी प्राथमिकता जो है इन चित्रों में देखी गई है, ठीक है। पंद्रह सौ इक्यानवे में उत्तराध्यान सूत्र का चित्रण जो कि बड़ौदा के म्यूजियम में रखा हुआ है, तो थोड़ा इस लाइन को भी याद रखेंगे। चोखा महल कहाँ है, जोधपुर में, और मारवाड़ चित्रकला व जनजीवन की अभिव्यक्ति के चित्रों के लिए जो प्रसिद्ध है। जोधपुर शैली के पुरुष और स्त्रियों के चित्र गठीले शरीर के बनाए गए थे। तो यहाँ पर इस शैली के अंदर जो पुरुष थे वो किस टाइप के बनाए गए, लंबे होते थे, चौड़े हो, होते थे, उनके जो है शरीर जो होते थे वो गठीला शरीर होता था, ठीक है? और उनकी मूछें, ऊँची पगड़ी और जो स्त्रियाँ होती थी उनकी वेशभूषा जो है वो जैसे राजस्थानी लहंगा पहने, ओढ़नी, लाल फुंदनों का प्रयोग जो है इस शैली में होता था, ठीक है? तो ये कुछ विशेषता होती हैं। तो जैसे कि हम देखते हैं कि जो किशनगढ़ शैली है उसमें बनी ठनी का चित्र किस टाइप का बना रहता है, आपने देखा भी होगा पुस्तकों के बाहर वहाँ पर आपको बनी ठनी का चित्र दिखाई देगा। मूलर ने दुर्गादास राठौर का घोड़े पर बैठकर भाले से रोटी सेकते हुए चित्र बनाया गया है। तो देखिए कितना बखूबी चित्र बनाया गया हो कि जो चित्रकार है मूलर, उसने देखिए दुर्गादास राठौर, दुर्गादास राठौर को आप जानते हो, मारवाड़ के हैं और जो कि जसवंत सिंह के यहाँ ही थे और अजीत सिंह की रक्षा जो है इन्होंने की थी, तो उन्हीं से ये जाने जाते हैं, ठीक है। और इनका त्याग जो है वो बहुत बड़ा था। तो इनका चित्र जो है वह भी बनाया गया जिस पर ये घोड़े पर बैठकर भाले से रोटी सेकते हुए ये दिखाई दिए हैं। तो ऐसा चित्र जो है वह भी यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। और याद रखिएगा कि जो प्रकृति का चित्रण है वह भी मारवाड़ शैली के अंदर जो है वह आता है। और यहाँ चित्रों में आपको खंजन पक्षी जो है वो बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। एक तो देखिए प्रकृति का चित्रण जो है वह तो आपको सभी चित्रों में देखने को मिलेगा ही। इसके अलावा कुछ विशेषताएँ ऐसी होती हैं जैसे कि पीला रंग जो है वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए किशनगढ़ उपशैली। तो जो किशन सिंह था उसने किशनगढ़ राज्य की नींव डाली थी और इनके जो परिवार थे उन पर बल्लभ संप्रदाय जो है उनका प्रभाव था। तो बल्लभ संप्रदाय के बारे में मैंने आपको बताया था। इनका प्रभाव होने के कारण राधा कृष्ण की लीलाओं को साकार स्वरूप चित्रण के माध्यम से यहाँ पर दर्शाया गया। तो यहाँ किशनगढ़ शैली में आपको राधा और कृष्ण की लीलाएँ किस तरीके से हुई हैं, इन्हें चित्रों के माध्यम से इस शैली के अंतर्गत दर्शाया गया है। तो राजा सावंत, जिनका उपनाम नागरीदास था, नागरीदास के नाम से ही ये जाने गए, तो इनका समय स्वर्ण काल कहलाता है किशनगढ़ उपशैली का। सबसे मेन बात तो ये याद रखें। और इस शैली को प्रकाश में लाने का श्रेय, यानी कि सभी को जो बाहर लेकर आए इसे, इस शैली को, तो वो कौन है? एरिक डिकिंसन। इनका नाम कई बार एग्जाम में पूछा गया है। वह फयाज अली को जाता है। तो फयाज अली जो है वो तो अभी मैंने देखे नहीं है किसी भी क्वेश्चन में, लेकिन एरिक डिकिंसन जो है इनका नाम तो पूछा ही गया है। सावंत सिंह यानी नागरीदास ने अपनी प्रेमिका रसिक बिहारी, इनका चित्र जो है राधा के रूप में चित्रित करवाया, ठीक है। और वो जो चित्रकार हैं उनका नाम है मोरध्वज निहालचंद। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है।
सावंत सिंह ने अपनी प्रेमिका रसिक बिहारी का चित्र राधा के रूप में चित्रित करवाया, जिसके चित्रकार कौन है? मोर ध्वज निहाल चंद। और यह चित्र जो है क्या कहलाता है? बनी ठनी। तो ऐसा rpsc का कोई भी एग्जाम नहीं है जहाँ पर एक साल में ये क्वेश्चन जो है वो किसी एग्जाम में ना पूछा गया हो, हर बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। डिकिंसन ने इसे भारत की मोनालिसा कहा, तो प्रकाश में लेकर यही आए थे और इन्होंने बनी ठनी को क्या कहा? भारत की मोनालिसा। और इस शैली में नारी सौंदर्य का बखूबी रूप से चित्रण किया गया है। बल्लभ संप्रदाय का प्रभाव होने के कारण कृष्ण लीलाओं का चित्रण भी किया गया है। तो मैंने आपको बताया कि जो यहाँ के जो राज परिवार थे उन पर बल्लभ संप्रदाय का प्रभाव था और बल्लभ संप्रदाय जो कि राधा कृष्ण जो हैं उनकी पूजा करते हैं, तो इनका प्रभाव होने के कारण कृष्ण लीलाओं का चित्रण जो है इस शैली के अंतर्गत किया गया था। तो यहाँ पर जो चित्र बनाए जाते थे जिसमें सबसे ज्यादा विशेष ध्यान दिया जाता था, चाहे पुरुष की आकृति हो जो कृष्ण का किरदार करे या जो स्त्री की आकृति हो, उस पर बहुत ज्यादा ध्यान दिया जाता था। उनकी जो गर्दन होती थी वो सुराहीदार बनाई जाती थी, पतली कमर बनाई जाती थी और लंबे कमल की जो पंखुड़ी होती है उस तरीके से तो उनकी जो है वो क्या होती थी, आँखें होती थी। ऐसे जो है चित्रण जो है वो इस किशनगढ़ शैली के अंतर्गत हमें देखने को मिलता है। अमीर चंद चित्रकार ने चांदनी रात की संगीत गोष्ठी का चित्र बनाया है। ध्यान दें कि चांदनी रात की संगीत गोष्ठी यानी कि चांदनी रात है और उसमें संगीत हो रहा है, वहाँ पर सभी बैठे हैं और संगीत गोष्ठी हो रही। ऐसा चित्र बनाया था अमीर चंद चित्रकार ने। किशनगढ़ शैली में कांगड़ा शैली का भी प्रभाव देखने को मिलता है। बेसरी जो कि नाक में पहनी जाती है, तो इसे पहने हुए यानी बनी ठनी जिन्हें राधा का रूप जो है माना गया, तो उनके जो आप नाक पर देखते हैं तो बेसरी जो पहने हुए उन्हें दिखाया गया है। सफेद और गुलाबी रंग जो है इसका मिश्रण जो है वह भी देखने को मिलता है। अब यहाँ के जो प्रमुख चित्रकार हैं जिसमें से मोर ध्वज, निहाल चंद, इनको तो आप जानते ही हैं, जिन्होंने बनी ठनी जो है उनका बखूबी रूप से चित्रण किया। उसके अलावा भंवरलाल हैं, लाडली दास हैं, सूरज ध्वज हैं, ये प्रमुख चित्रकार भी रहे हैं। सांझी लीला भी प्रमुख चित्र है किशनगढ़ शैली का। पूछ सकते हैं बनी ठनी सांझी लीला किस चित्र शैली के प्रमुख चित्र हैं, तो सांझी लीला जो है यह भी प्रमुख चित्र है किसका, किशनगढ़ शैली का। केले का वृक्ष जो है वह भी हमें देखने को मिलता है। भारत सरकार ने 1973 में बनी ठनी पर 20 पैसे का डाक टिकट जो है जारी किया था। तो थोड़ा ये भी याद रखेंगे बनी ठनी के बारे में कि बनी ठनी को एरिक डिकिंसन ने भारत की मोनालिसा कहा, सबसे पहली तो ये लाइन है।
दूसरी लाइन है कि भारत सरकार ने कब 1973 में बनी ठनी पर डाक टिकट जारी किया था, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए बीकानेर उपशैली, महाराजा अनूप सिंह का समय जो है स्वर्ण काल माना जाता है बीकानेर उपशैली के अंतर्गत। वहीं महाराजा राय सिंह, बीकानेर के जो राय सिंह हैं, इनके समय भागवत पुराण चित्र प्रारंभिक चित्र जो है वह माना जाता है। तो ये जो बीकानेर के जो राय सिंह थे, ये मुगल चित्रकला से बहुत प्रभावित हुए थे। तो इन्होंने क्या किया था कि मुगल दरबार से ही दो चित्रकार जो है वो यहाँ पर लेकर आए थे। और बीकानेर में आप चित्र जो है वो देखेंगे और चित्रकारों के नाम सुनेंगे तो आपको जो मुगल नाम है वही आपको सुनने को देखने को मिलेंगे। रुकनुद्दीन, अली रजा, मुन्ना लाल, मुकुंद, उस्ता आसिर खां, ठीक है, ये जो है चित्रकार कहाँ के हैं? बीकानेर के। तो वहीं पर देखिए दो चित्रकार जो हैं वो बहुत ज्यादा प्रमुख रहे हैं, एक तो अली रजा और उस्ता हामिद रुकनुद्दीन, ठीक है। तो ये जो है अली रजा और रुकनुद्दीन, इन दोनों को ही लेकर आए थे राय सिंह, कहाँ से? मुगल दरबार से। तो इन दोनों को ही सबसे ज्यादा श्रेय जाता है। यहाँ पर बीकानेर शैली का जो उद्भव जो है वो इन दोनों की वजह से ही हुआ है। और यहाँ पर दो परिवारों का चित्रकला पर विशेष प्रभाव रहा, एक तो मथेरण परिवार और दूसरा उस्ता परिवार। तो जो मथेरण परिवार है वह राजस्थानी शैली के चित्र बनाने में सिद्धस्थ था। वहीं मुगल दरबार से जो उस्ता परिवार आता है तो वह मुगल शैली के चित्र बनाने में कुशल था। तो बीकानेर शैली में हमें राजस्थानी शैली और मुगल शैली दोनों का प्रभाव देखने को मिलता है। ध्यान देंगे इस बात को, मैंने आपको क्या बताया अभी कि जो मथेरण परिवार है वह तो राजस्थानी शैली के चित्र बनाता है जो कि जैन परिवार है, और जो दूसरा कौन सा मुगल दरबार से जो उस्ता परिवार आया वो मुगल जो चित्र है बनाने में कुशल था, ठीक है, मुगल शैली के चित्र बनाने में कुशल था। तो इसी वजह से मुगल शैली और दक्षिण शैली, इसका प्रभाव जो है इस शैली में हमें देखने को मिलेगा। उस्ता कला और मथेरण कला जो है वह प्रमुख है। तो ध्यान देंगे क्योंकि कई बार एग्जाम में उस्ता कला और मथेरण कला के बारे में पूछा गया है, तो जहां हम हस्तकला पढ़ेंगे तो वहां हम इनको डिटेल में देखेंगे। उस्ता कला में ऊंट की खाल पर सोने की चित्रकारी की जाती है, ठीक है। उस्ता कला क्या होती है? ऊ से उस्ता और ऊ से ऊंट। तो ऊंट की खाल के ऊपर सोने की चित्रकारी की जाती है उस्ता कला में, और जो मुगल हैं, जो मुगल चित्रकार थे वो इसमें सिद्धहस्त थे, जिसमें हिसामुद्दीन उस्ता को पद्मश्री प्राप्त है। ये भी एक लाइन ध्यान दे। और जो दूसरी मैंने बताई मथेरण कला, ताजा पलस्तर की हुई नम भित्ति पर, यानी अभी अभी जो है वह दीवार पलस्तर की है और उसकी जो भित्ति यानी क्या होता है दीवार, तो वह नम है।
उस पर चित्रण किया जाना। तो इसे मथेरण कला के अन्य नाम भी हैं, फ्रेस्को बुनो, आरायस या आला गीला। तो ये सब हम हस्तकला में पढ़ने वाले हैं। आला यानी कि थोड़ा सा, आला यानी नम और गीला, यानी ऐसी दीवार जो कि अभी अभी पलस्तर हुई है, अभी अभी बनी है, जो कि पूरी तरह से सूखी नहीं है, उस पर की जाने वाली चित्रकारी तो वह कहलाती है मथेरण कला। ठीक है, शेखावटी में इसे पणा भी कहते हैं, तो थोड़ा सा ये भी ध्यान रखें। बीकानेर के चित्रकार जो हैं उनकी एक बात जो है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि हमें कहीं भी अभी तक पढ़ने को नहीं मिली। बीकानेर के चित्रकार चित्र के साथ अपना नाम व तिथि लिखते थे, जो कोई भी नहीं लिखते थे, चित्र बनाकर छोड़ देते थे और उन चित्रों की विशेषताओं को देखकर पता लगाया जाता था कि ये चित्र जो है वो किसने बनाए हैं। लेकिन यहाँ पर ये लोग क्या करते थे, बीकानेर के चित्रकार अपना जो है उस पेंटिंग में क्या करते थे, नीचे जो है वो अपना नाम भी लिख देते थे और पता भी लिख देते थे। ठीक है, और सर्वाधिक जो है ये लोग बादलों के जो चित्र हैं इन पर जोड़ देते थे। यहाँ पर आम, ऊंट, घोड़ा इनके चित्र भी देखने को मिलते हैं। तो ये तो एक आम बात हो गई जो कि आपको हर चित्र में देखने को मिलता ही है। नेक्स्ट देखिए, लेकिन देखिए जो किशनगढ़ शैली है वहां हमें सर्वाधिक जो है राधा कृष्ण या नारी सौंदर्य के चित्र ही देखने को मिले हैं। जैसलमेर उपशैली, तो जैसलमेर उपशैली जो है इसमें मूमल जो है वो सबसे प्रमुख चित्र है। जैसलमेर जो उपशैली है उसमें मूमल जो चित्र है वो सबसे प्रमुख है और ये ऐसी शैली है जिस पर किसी भी अन्य शैली का प्रभाव देखने को नहीं मिलता है, क्योंकि अभी हमने देखा था कि जो किशनगढ़ शैली है उस पर कांगड़ा शैली का जो है वो प्रभाव था। जहां हमने मेवाड़ की जो देवगढ़ शैली पढ़ी थी तो उसमें मारवाड़, जयपुर और मेवाड़ इनकी मिश्रित शैली जो है उसको कहा गया था, यानी उसमें प्रभाव जो है देवगढ़ शैली में जयपुर शैली, मारवाड़ शैली, तो इसका प्रभाव भी देखने को मिलता है। और जो बीकानेर शैली जो कि हमने बिल्कुल अभी पढ़ी है, जिसमें मुगल शैली और जो दक्षिण शैली है उससे प्रभावित है बीकानेर उपशैली। ठीक है, लेकिन जो जैसलमेर उपशैली है वो किसी भी अन्य शैली का प्रभाव इस पर नहीं पड़ता है। अर्खेराज, हरराज, मूलराज शासकों ने जैसलमेर उपशैली को बढ़ावा दिया था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो उपशैली है वह है अजमेर उपशैली। यहाँ सभी रंगों के साथ बैंगनी रंग का प्रयोग हुआ। इंपॉर्टेंट लाइन है, तो कहीं आपको लाल रंग, पीला रंग देखने को मिला, लेकिन बैंगनी रंग जो है वो केवल अजमेर उपशैली में यहाँ उसका प्रयोग किया गया। और यहाँ पर साहिबा नामक जो है वो महिला चित्रकार हैं।
और इसके अलावा चित्रकार जो और हैं, चांद, लालजी, नवला और राय सिंह। देखिए, कुछ भी यहाँ पर डिफिकल्ट नहीं है याद करने में, आपको सभी चीजें बहुत अच्छे से लर्न हो जाएंगी। बस आपको ये बार-बार जो है वो देखनी है और पढ़नी है। ऐसा नहीं करना है कि एक बार पढ़ लिया और याद हो गया, ऐसे नहीं होता है। चीजों को बार-बार अपनी आंखों से निकालना है। तो चलिए आज हम यहीं तक पढ़ेंगे, क्योंकि एक शैली जो है वो आप एक दिन में अच्छे से याद कर लीजिए, उसे अच्छे से सुन लीजिए, ठीक है। हमने मेवाड़ शैली जो है वह पढ़ ली, उसके बाद हमने मारवाड़ शैली जो है उसे भी हमने अच्छे तरीके से देख लिया। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे ढूंढाड़ शैली या आमेर शैली। तो आप लोगों का काम है कि इनको नोट्स को रखना नहीं है, बार-बार इनको देखते हुए चलना है, ठीक है। बहुत ही मेहनत से ये नोट्स जो है वो आप लोगों तक पहुंच रहे हैं, आप लोगों को किसी भी बुक को देखने की जरूरत नहीं है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.